तो अभी एक छोटा सा अपडेट देना था आपको जितने भी स्टुडेंट आयूश काउंसलिंग से जुड़े हुए हैं तो जो ओल इंडिया कोटा की आयूश काउंसलिंग की वेबसाइड है डबले ट्रिपल सी यानि आयूश एड्मिशन सेंटरल काउंसलिंग कमिटी जो ओल इंडिया कोटा की काउंसलिंग कराती है इसके बारे मैं मैंने पहले भी बता रखा है कि ओल इंडिया कोटा की काउंसलिंग जो है यही कमिटी कराएगी तो यहाँ पर एक latest update आया है जितने भी student counseling से related है जिनोंने last year apply किया था यह साल करने वाले हैं उन सभी के लिए कि यहाँ पर जो student help line number था उसको change किया गया है अभी के लिए notice on shift of 888C student help line number तो आपको पता होगा कि जितने भी counseling के platform होते हैं अभी के पास एक student help line center रहता है तो अभी इसको change कर दिया गया उसका reason क्या वो यहाँ पर आप देख लेंगे it is informed that the student help line center of 888C counseling which run at all India Institute of Ayurveda Sarita Vihar is shifted to new permissions at the NCISM office in Punjabi बाग New Delhi तो जो center है 888C का वो थोड़ा change हो गया है AIIA Sarita Vihar से पंजाबी बाग New Delhi NCISM office में यह shift हो गया तो उसकी वज़ा से जो help line number था वो अभी functional नहीं है और इस transition phase के दोरान जो पहले से existing number था यह था या फिर यह तो इसको अभी available नहीं हो पाएगा यह number इसकी जगह पर नया number upload कर दिया जाएगा जो की जो official website है www.accc.gov.in यहाँ पर जाकर आप contact के section में देख सकते हैं जब update हो जाएगा तब तक के लिए जदने भी student की कोई query है जैसे बहुत सारे student की अभी तक जो security मनी है last year वाली नहीं आई थी तो आप जो है उस number पर call ना लगाएगे अब इस email के थुरूई यह आपको email करनी है और जो भी query है आपकी इसके थुरूई से solve होगी और जैसी कोई update आएगा तो separately हम